Bread chilla recipe. अगर आपका कुछ चटपटा खाने का मन हो तो आप फटाफट से रेडी कर सकते हैं ब्रेड चीला रेसिपी। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कल्याणी, वेलकम करती हूं अपने चैनल कुक विथ हब में। आज हम लोग बनाएंगे ब्रेड चीला। ब्रेड चीला बनाने के लिए हमने सारी सामग्री एकत्रित कर लेना है। 50 ग्राम गेहूं का आटा, 50 ग्राम चने का बेसन, 100 ग्राम चावल का आटा लेना है। दो मीडियम साइज़ का प्याज, थोड़ा सा हरा धनिया को बारीक चॉप कर लें। सात से आठ मीडियम साइज़ के प्याज, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और चार से पाँच हरी मिर्च। इन सभी को आप बारीक चॉप कर लें। आप देख सकते हैं कितना महीन हमने चॉप किया है। आपको भी ऐसे ही चॉप करना है। एक गहरे साइज़ का मिक्सिंग बाउल ले लें। इन सभी मिश्रण को इस मिक्सिंग बाउल में डाल दें। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक चॉप कर लें और मिश्रण में इसको भी डाल दें। दो टीस्पून गेहूं का आटा, ढाई स्पून चने का बेसन, चार बड़े टीस्पून चावल का आटा डालें। आधा टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून काला नमक और जीरा पाउडर, स्वाद अनुसार सादा नमक, आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च और आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। ऊपर से बारीक कटी हुई धनिया डालकर 250 ml पानी मिलाकर अच्छे से सभी मिश्रण को मिक्स करें। ध्यान रहे आपको मिश्रण को अच्छे से मिक्स करना है, इसमें थोड़ा बहुत भी लम्स ना बने। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बेटर हमारा बनकर रेडी हो रहा है। देखिए आपको सेम ऐसी ही कंसिस्टेंसी रखनी है, ना बहुत मोटा ना बहुत पतला। यहाँ पर हमने आठ से दस bread के स्लाइसेस लिए हैं। मोटा वाला bread हमने यूज़ किया है, आप भी यही bread यूज़ करें। पैन को आप पहले प्री हीट कर लें, फिर हल्का सा घी या फिर रिफाइंड ऑयल से इसको गार्निश कर दें, जिससे आपका बेटर चिपकेगा नहीं। अब थोड़ा थोड़ा बेटर डालकर इसको अच्छे से फैला लें। आप देख सकते हैं थोड़ा सा बेटर डालने पर हमारी कंसिस्टेंसी इतनी अच्छी है कि ऑलरेडी फैल जा रहा है। थोड़ा सा पैन को हिला डुला दें, जिससे एकदम बिल्कुल ऑमलेट शेप में हमारा बेटर फैल जाए। अब थोड़ा सा ऊपर से तेल से गार्निश कर दें। पाँच मिनट बाद हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं किनारों से इसके थोड़ा सा गैपिंग हो गया है। It's mean कि हमारे नीचे के तलवे पक गए हैं, पर इसको पाँच मिनट बाद ही और पलटें। अब ओवरऑल दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको पलट देते हैं। अब आप देख सकते हैं हमने कितना बढ़िया पलट कर ऊपर से bread लगा दिया है। अब चारों तरफ से किनारों को अच्छे से मोड़ करके दबा दें। आप इसको किसी भी शेप में मोड़ सकते हैं। मैं आपको एक शेप और दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं चारों तरीकों से इसको फोल्ड कर दें। ये बहुत इजी तरीके से फोल्ड हो जाता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। अब इसको पलट कर दोनों साइड से अच्छे से सेक लें। आप देख सकते हैं एक ब्रेड चीला हमारा बनकर रेडी हो गया है। अब आइए चलते हैं दूसरे शेप में ब्रेड चीला बनाने। हल्का सा ऑयल या घी लगाकर दोनों साइड से अच्छे से bread को गोल्डन ब्राउनिश होने तक सेक लें। अब एक कलछी या डेढ़ कलछी को बेटर डालकर अच्छे से पैन को हिलाकर ऑमलेट शेप में फिर से इसको फैला लें। ये बहुत इजी तरीके से फैल जाता है। गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम कर दें।
हल्का सा ऊपर से घी या फिर रिफाइंड ऑयल से गार्निश कर दें। 10 मिनट बाद आप इसको अच्छे से पलट दें। आप देख सकते हैं कितना सुनहरा कलर हमारे चीले पर चढ़ा है। अब सिके हुए bread को बीच में रख दें और एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर को मोड़ दें। हल्का सा इसको साइड में शिफ्ट कर दें। ये देखिए कितना बढ़िया चीला हमारा बनकर रेडी है। देखने में भी टेस्टी और खाने में बहुत ही डिलीशियस। गर्मा गर्म चीले को प्लेट में निकालकर सर्व करें। अगर आपको पसंद हो तो ऊपर से हल्का सा टोमेटो सॉस डाल दें। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करें। ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के लिए एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करें। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।